साधारण तौर पर खांसी होने का मतलब है कि हमारा श्वसन तंत्र ठीक से काम नहीं कर रहा है। ये गले में हो रही खराश और उत्तेजना की सहज प्रतिक्रिया होती है। खांसी का उपचार जल्दी हो जाना बेहतर है। आयुर्वेद में खांसी का स्थायी उपचार भी मौजूद है। आयुर्वेद के अनुसार जब कफ सूख कर फेफड़ों और श्वसन अंगों पर जमता है तो खांसी होती है। तीव्र खांसी अचानक शुरू होती है। ये आमतौर से दो या तीन हफ्तों में ठीक हो जाती है। आयुर्वेदिक और कुछ घरेलू उपचार। 375 मिलीग्राम भिगोया हुआ सुहागा शहद के साथ रात में लेने से या मुनक्के और मिश्री को मुंह में रखकर चूसने से खांसी में लाभ मिलता है। हींग, त्रिफला, मुलहठी और मिश्री को नींबू के रस में मिलाकर लेने से खांसी कम करने में मदद मिलती है। आधा तोला अनार की सूखी छाल बारीक कूटकर छान लें, उसमें थोड़ा कपूर मिलाएं। दिन में दो बार ये चूर्ण पानी के साथ मिलाकर पीने से भयंकर और कष्टदायी खांसी मिटती है। पान का पत्ता और थोड़ी अजवाइन पानी में चुटकी भर काला नमक व शहद मिलाकर लेना भी खांसी में लाभदायक होता है। विशेष रूप से ये बच्चों के लिए लाभकारी है। सूखी खांसी के उपचार के लिए एक छोटे से अदरक के टुकड़े को छील लें। इस पर थोड़ा नमक छिड़क कर उसे चूसें। तुलसी के पत्तों का सार, अदरक और शहद मिलाकर एक मिश्रण बना लें। ऐसी गंभीर खांसी के उपचार के लिए लें जो कि तपेदिक और ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारियों के कारण शुरू हुई है। गुनगुने पानी से गरारे करने से गले को भी आराम मिलता है। इससे खांसी भी कम होती है। इसके अलावा सूखी खांसी में काली मिर्च को पीसकर घी में भूनकर लेना भी फायदेमंद होता है। इलायची और लौंग चबाने से खांसी और उसकी उत्तेजना से राहत मिलती है। इन सब उपायों को व्यवहार में लाकर खांसी से आराम मिल सकती है।